अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना channel techie help tips. अगर मैं बात करूं कि कभी आप जब सफ़र करते हैं, सफ़र के दौरान कई बार ऐसा होता है कि कुछ आपका इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट या फिर luggage train में छूट जाता है और इसके बाद क्या प्रॉब्लम आती है? प्रॉब्लम यह आती है कि आप काफ़ी मुश्किल में पड़ जाते हैं और आपको समझ में नहीं आता है कि आप क्या करें और किस तरीके से अपने डॉक्यूमेंट को या फिर अपने luggage को दोबारा पाएँ। तो बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है कि आप अपने छूटे हुए इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट या luggage को आसानी के साथ पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में वो तरीका कौन सा है और कैसे आप अपने सामान या luggage को दोबारा पा सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब भी आपका डॉक्यूमेंट खो जाता है तो आपका जो नियरेस्ट स्टेशन होता है आप वहां पे उतरकर आईआरसीटीसी के lost and found department होता है वहां पे आपको जाना चाहिए और घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले आप क्या करें, स्टेशन पे उतरकर वहां पे डिप्टी एसएस कॉमर्शियल वहां पे एक डिपार्टमेंट में एक हेड होंगे जिनसे आपको मिलना पड़ेगा और मिलने के बाद आपको अपनी सूचना देनी पड़ेगी कि कौन सी train से आप यात्रा कर रहे थे, कौन सा कोच था, कौन सी सीट थी, वो सारी इंफॉर्मेशन आपको देनी पड़ेगी। उसके बाद क्या होगा, train में मौजूद जो टीटी होता है और अन्य स्टाफ होते हैं उनसे ये संपर्क करते हैं। उसके बाद आपकी सीट की जानकारी दी जाती है और आपका डॉक्यूमेंट जो है सीट से कलेक्ट कर लिया जाता है या फिर आपका luggage सीट से कलेक्ट कर लिया जाता है। लेकिन अगर luggage अवेलेबल नहीं हो या मौजूद नहीं हो तब आपको दिक्कत आ सकती है। लेकिन अगर वहां पे luggage है तो वो लोग वहां पे जाके कलेक्ट कर लेते हैं और उसको अगला स्टेशन जो आता है उस अगले स्टेशन पे जो आरपीएफ होता है उसको आरपीएफ में जमा करा देते हैं। और आपको ये कैसे मिलेगा, आपको आपका टिकट और पहचान पत्र दिखाने पर आपको आपका luggage या फिर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट मिल जाएगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ और भी है कि कई बार ऐसा होता है कि इंटरव्यू में आपका डॉक्यूमेंट वो लगना था और आपको दिखाना था और आप जा रहे थे इंटरव्यू देने के लिए और आपका हुआ क्या कि आपका डॉक्यूमेंट train के अंदर छूट गया। उस केस में क्या है, उस केस में आपको कुछ नहीं करना है, आपको एक FIR कराना है आरपीएफ थाने में और उसके बाद जो आपकी कॉपी मिलती है उस कॉपी के बिहाफ पे आप इंटरव्यू दे सकते हैं और आपको टाइम मिलेगा बाद में अपना कागज़ दिखाने का जो मौका है वो मिलेगा। मतलब आपका इंटरव्यू तो बिल्कुल भी नहीं छूटने वाला है। उसके साथ साथ एक बात और भी आती है समझ में और एक सवाल भी पैदा होता है कि train अगर आपकी छूट गई है तो आपका सामान कैसे वापस मिलेगा, मतलब luggage. अभी तक हम डॉक्यूमेंट की बात कर रहे थे, luggage की अगर बात की जाए तो luggage में क्या है, अगर आपका ऐसा होता है तो रेलवे ऑफिसर जो होते हैं आरपीएफ में वहां पे FIR दर्ज कराएं और अगर train में सामान आपकी सीट पर मिलता है आपको क्या दिखाना होता है, आपको अपना पहचान पत्र दिखाना होता है और टिकट दिखाना होता है और आपको आपका सामान luggage दे दिया जाता है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बताता चलूँ आपको, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर इसकी खास व्यवस्था की गई है। अगर यात्री का जो टिकट है और एड्रेस और पहचान पत्र वेरीफाई हो जाता है, उस केस में क्या होता है, उसका सामान उसको जो है पहुंचा दिया जाता है उसके गंतव्य स्थान पर। तो ये रही छोटी सी जानकारी कि अगर आपका डॉक्यूमेंट या लगेज खो जाए तो किस तरीके से आप उसको दोबारा पाएंगे। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिसका नाम है techie help tips. Bell icon पे ज़रूर क्लिक करें मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए सबसे पहले।